हलो दूस्तों नमस्कार आज की स्पीडियस में हम बात करने वाले हैं आखिर भारत में पिले इस्टोर की तरह ही एक एप्लिकेशन लाउंच कर दिया गया है पर इसके बारे में काफी लोगों को पता नहीं है जो कि हम पिले इस्टोर से एप्लिकेशन को डाउनलोड करते हैं और अपने Android फून में यूज करते हैं तो वो हम अपने भारत का ही है जो की हप पिले इस्टोर की ही तरह है ठीक है और उसका नाम है इंदू ठीक है तो आप उसकी दरिये आप यहां पर एप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और बहां से जो भी डाउनलोड आप इसे जो शुरू करते हैं सबसे पहले आपको करना क्या है एप्लिकेशन डाउनलोड करनी के लिए आपको जाना है अपना Chrome ओपन कर लेता हूं और CROWM open करनी के बाद में मैं यहां पर लिखता हूँ जैसे कि sarkarblog.com ठीक है आपको यहां पर कुछ इस तरीके से लिखतेना है आपको एक बार यहां पर इस चैक कर लेना है जो की आप यहां पर देख पाँ थीक है उसके बाद में आपको इस website आपके सामने ये पहली website आजाएगी इस पर आप simply click कर देंगे click करने के बाद में आपके सामने हैं आप पर देखने को मिल जाएगा जैसे की ये वाला ठीक है देख सकते हैं इंदू app store ठीक है भारत ने किया खुद का play store launch free ठीक है तो आप इसके ज़रीए आप इन एप्लिकेसन को download कर सकते हैं ठीक है अब इसमें सारी चांड कारी बताएगी है कि किस-किस तरीके से आपको इस application को download करना है और किस तरीके से इसे use करना है किस से आप पैसे कमा सकते हैं सारा कुछ ठीक है तो चलिए यहां पर यह website मुझे देखने को मिल लिए इस पर मैं simply click करूंगा और यह download करने का यहां पर option आजाएगा ठीक है तो चलिए मैं इससे download कर लेता हूं तो दोस्तों अगर आप एक इंडिया में रहते हैं तो आप Indian प्लेश्टोर को जरूर यूज करें ठीक है तो आप इसे इसकी link है में आपको वीडियो को discussion में दे दूँगा ठीक है और मैं यहां से इसे open कर लेता हूं त्री रोट पर जाओंगा और इस application को मैं अपने phone में install कर लेता हूं ठीक है यह पूरी तरीके से बिलुकुल अच्छी है और इसे चलाने में भी काफी अच्छा लगता है ठीक है तो चलिए मैं हैंसे इसे done कर देता हूं सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इसमें अपने mobile नंबर से वेरिफिकेशन करना नंबर डाल देते हैं और हमारे mobile नंबर पर एक OTP यहां पर डाल देना है हमें ठीक है तो चलिए हम यहां पर हमारे ओटीप है वो एटो मेटो वेरिफाई कर लिया है उसके बाद में यहां हम कंटीनों पर simply click करेंगे उसके बाद में इससे हम टिक करेंगे परमिशन्स को अलाव कर देंगे उसके बाद में हम इसे बैक करेंगे बैक करना गीफ काले हैं तो हम पर मेस्स को आलाव कर देंगे Permissions Allow करनी के बाद में आपके सामने यह पर सारे के सारे Application आ जाएंगे आप इस Application को आपको यूज किस तरीके से करना है बूमा आपको चलिए यहाँ पर Complete जायनकारी दे देता हूँ, ठीक है उपर में आपको Three Lens का Option मिला है इस पर आप Simply किलिक करेंगे जो भी आपकी ID होगी वो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगी आप यहाँ से logout भी कर सकते हैं इस application को ठीक है इस application के अंदर आपको short video भी देखने को मिल जाएंगी और आप यहाँ पर help ले सकते हैं और actually मैं यह application launch किस ने किया है वो भी चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ और जो कि यह application launch किया गया है phone pay की तरफ से ठीक है जो कि हम पैसे transaction करने के लिए use करते हैं उसकी तरफ से ठीक है यहाँ पर हमे manage का option मिल जाता है इस पर हम simply click करेंगे click करने के बाद में जितने भी application आपके फुन में update मांगते होंगे ठीक है वो आपको यहाँ पर simple की देखने को मिल जाएंगे ठीक है और हम यहाँ से देखते ही देखते इन्हें सारे चीजों को update कर लेंगे ठीक है जैसे की यह है facebook है ठीक है आप देख पा रहा है जैसे की instagram है geo retail है तो जिने जिने आप यहाँ पर update करना चाहाते हैं वो आप यहाँ पर update कर लेंगे ठीक है सबसे अच्छी बात यह है अगर आप update भी करते हैं तो यह आप से open करने के लिए यहाँ पर यह permissions मांगता है ठीक है जैसे की यह आ गई है ठीक है तो अब यह जाकर कहीं पर update होगी ठीक है और जो play store से हम यह application को download करते हैं वो डारिक्टी वहाँ पर update हो जाती है ठीक है तो यह इसके अंदर काफी अच्छा मुझे option देखने को मिला है कि हमसे पूछ कर ही कोई भी application है उसका update होगा हमारे phone के अंदर ठीक है उसके बाद में आपको क्रिक्टी से रिलेटर यहाँ पर मिल जाते है कुछ application तो आप उनका भी यहाँ पर use कर सकते हैं ठीक है उसके बाद में आपको यहाँ पर explorer जानी की वीडियो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो आप यहाँ पर वीडियो देख सकते हैं जैसे की sword वीडियो जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताया था ठीक है उसके बाद में अगर आपको गेम यहाँ पर चाहिए तो आपको बहुत सारे गेम्स मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको मिलना है apps ठीक है इसी के साथ में आपको मैं बताऊंगा कि आप पैसे किस तरीके से कमा सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर मैं update कर देता हूँ चलिए facebook के लिए भी अब यह आप यहाँ पर नीचे के 5 option यहाँ पर समझ चुके हैं उपर में आपको यहाँ पर language का option मिल जाता है तो आप यहाँ से अपनी language सिलेक्ट कर सकते हैं जैसे कि अगर आपको Hindi में चलाना है तो आप यहाँ पर Hindi सेफ्सकर कर लेंगे आप यहां पर कर सकते हैं, देख सकते हैं, बट सब यहां पर आ गया है, ठीक है, तो इस तरीके से आप यहां पर किसी भी एप्लिकेशन को सर्च करके, और यहां पर इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, चलिए मैं इसे अपडेट कर ले रहा हूँ, क्योंकि मैंने अपनी तो आप यहाँ पर अपनी application को run करा सकते हैं अगर आपके पास application नहीं है और आप application बनाना चाहते हैं खुद की तो इसके लिए आपको करना क्या है आपको जाना है app geyser ठीक है app geysers में आपको जाएंगे आप यहाँ पर spelling को देख लेंगे ठीक है उसके बाद में आप यहाँ पर अपना app खुद का ही फिरी में बना सकते हैं ठीक है और आप यहाँ से application बना कर और आप यहाँ पर run करा सकते हैं 2025 तक आपको कोई भी पैसा pay करना नहीं है दूस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छे लगे हो वीडियो अच्छे लगे हो वीडियो उसको लाइक करें चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेस वीडियो में